नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका उत्राखन एक्जाम करेकर में दोस्तों हमारा आज का टॉपिक है उत्राखन परिक्षावानी कैसे पड़े काफी अभ्यत्यों की क्वेरीज आ रहे हैं कि सर आमने परिक्षावानी की बुक ले लिए काफी नए स्टुडेंट तैयारी कर और उत्राखन में Bumper Vacancy आ रही है तो वो कह रहा है कि परिक्षवानी की बुक ले लिया लेकिन कैसे पड़े क्या पड़े कम समय में कैसे में ज्यादा आउटपूट निकले तो इसके लिए आपको Planning बनानी पड़ेगी कि किस टाइब से पढ़ना है पर तो सब रहे हैं लेकिन सलेक्षण तो कोई-कोई ले रहे है न तो वह है आपको किस तरीके से पढ़नी आप कम टाइम में जादा से जाद आप कैसे कवर कर सकते हूँ वही एक्चाम में आपका माहिने रखता है क्योंकि बुक तो सबके पास है और धीरी धीरी आर कोई ना कोई पढ़ रहा है तो आपको क्या करने है एडिसन चेंज हो के साइड इसका कवर चेंज हो गया हो तो आप देख ले ना परिक्षवानी की बुक तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको किस टाइप से पढ़ने है परिक्षवानी तो देखे दोस्तों इसमें क्या है परिक्षवानी में एक से लेके 23 तक टॉपिक है एक 23 topics में किया है निचोड है सारे 23 topics को मिला के चोड़ चाहते होगर आप लापरवाई की कोई भी गुंजाईज नहीं चोड़ा चाहिए आप तेज तक भी कर सकते हो, लेकिन 22 तक भी काम चल जाएगा, ठीक है, इसको आप बाद में कवर कर सकते हो, 23 टॉपिक, तो आपने क्या करना है, दो से लेके 22 या 23 टॉपिक, जो भी आप कवर करना चाहो, आपने इसको एक बार, सुरू से लेके, लाश तक आपने complete पढ़ना है, अब इससे क्या होगा, आप कहोगे कि सर पढ़, ऐसे में पढ़के क्या होगा, अब आप एक चीज बताए, आप न्यूस पेपर पढ़ते हो, आपके मोबाइल में आपने कोई application डाउनलोड की हो, जिसमें Bollywood की कोई news आती हो, या किरकेट की कोई news आती हो, ठीक है, या तो क फाली और अर्जुन कपुर से साधी करने वाले हैं, हमने थो ये अब याद नी किया, लेकिन दिमाग में बैठ गया, अभी मैं आख बार पर पहल कोई नूस होता है, वा निमाघ में बैठ जाती है, तो आप ने दूसरे topic चो और 23 topic तक अगर शुरू से लाज्ट तक पढ़ लिया तो इससे आपके दिमाग में एक चीज हो जाएगी आपके दिमाग में 10% से लेके मरलब जो student सबका दिमाग तो same नहीं होता है तो किसी के दिमाग में 10% जी के fit हो जाएगा तो किसी के 20 तो किसी के 25 या 30% जी के दिमाग में किलिक कर जाएगा अब इसमें कोई आपको पूछेगा कि हाँ उत्राखंड में गोलुदेपता का मंदिर तो हाँ कहोगे आपकी हाँ मैंने पढ़ा है यह मुझे मैं आपको बढ़ाता हूiller में पहली बार में क्या कदना है फिर्स टाइम में फर्स टाइम में दूसरे टाफिक नहीं दूसरे से तेष तक नुस्पेपर की तरह अब एक दिन में आप नहीं पढवाओगी तो आपने क्या करना है जैसे आपने 30 पन ने पढ़ दी, तो अगली बार आप 31 से लेके 50 तक पढ़ दो, या 51 से लेके 100 तक पढ़ दो, इस टाइप से आप complete करना है, अब आपने क्या करना है, फिर इसको पढ़ना है, लेकिन इस बार आपने क्या करना है, अपने हाथ में एक highlighter लेना है, highlighter आता है, 10-15 रुपे का, जिसके पास highlighter ना हो, pencil या pen लेके, यूज कर सकता है, अब आप किस टाइप से पढ़ोगे, देखो, second time आपने क्या करना है, हाथ में highlighter भी रखना है, अब आपने उसका यूज करना है, अब जैसे आप चमबा के बारे में पढ़ रहो, किस के बारे में, चमबा के अगर इस दिता, तो यह एक्जाम के दरिश्टी कोई से कोई important नहीं है, कि यह क्योशन आ सकता है, यह नगरिया छेतर हिमचादी हिमालया सिकरों एवं पवित्र भाईगरती घाटी के मनुरम दरिश्चियों को परसुत करता, तो ऐसे तो हर जग ऐसे क्या होता है, मनुरम द से क्या है, उसका junction का काम करते है, तो आपने highlighter लेकि इसको highlight करना है, इसे, दूसरी बार बता रहो, पहली बार तो आपने किनारे से पढ़ना है, दूसरी बार भी आपने पूरा पढ़ना है, लेकिन आपने क्या करना है, हाइलाइट करना है, ठीक है, फिर आपने पढ़ना है कि Victoria Cross Bridge गबबर सिंग नेगी यहीं के थे तो इसको भी आप ने क्या करने हालाइट करना है कि गबबर सिंग नेगी कहाँ के थे यह कहाँ के थे चमबा के इनहें कौन सा संब्मान मिला था इनहें मिला है Victoria Cross उनकी इनम स्मिर्थी में यहाँ परकिवारस एकिस अप्रेल को मेला लगता है अब देखी यह भी important है कि चंबा में कौन सा मेला लगता है कि गबबर सिंग की स्मिर्थी में लगता है चंबा में मेला कब लगता है तो 21 अप्रेल लगता है अब यहां से आपने चीज नौट की होगी है आपने यह highlight तो कर लिया है ठीक है आपने यह highlight कर लिया तो यह जो हमारे काम का नहीं है इसको आपने skip कर देने आपने highlight तो किया नहीं है ठीक है इसको आपने कारता नहीं मतलब जो highlight किया यह तो आपके काम का है लेकिन यह आपने छोड़ देना है इस टाइप से आपने पूरी बुक हाईलाइट करने है पेन, पेंसिल या हाईलाइटर जिससे भी करोगे तो आपने क्या करने है पूरी बुक इस टाइप से पढ़ने है और जहां जहां आपको इतना वारा topic था, इसमें 18-10 line हैं, लेकिन हमारे काम की कितनी है, 4 line है, तो आपने ऐसे पूरी book पढ़नी है, पूरी book आपने complete की, और इस step से क्या हो जाएगा, आप highlight कर लोगे पूरी book को, अब आपने book को दो बार पढ़ लिया, अब आपने तीसरी बार book को पढ़ना है, अब पढ़ते जाओ, फिर आपने 4 बार फिर पढ़ना है कि कहीं कोई छोट ना गया हो, जो highlight करना था, आपने 4 बार फिर ऐसे पढ़ना है, केवल यह पढ़ना है, जो आपने highlight किया है, और पांचवी बार भी आपको time नहीं लगेगा, highlight वाला portion तुरंत आपकी नजर वहां पर ज ठीक है, यह आपका हो गया, 3-4 बार आपने इसका complete revision कर लिया, अब इसके बाद आपने देखो क्या करो गया, आपने करना है जो पहला topic पढ़ा इससे, अब आपने highlight पढ़ना है, फाल्दू की चीज़े नहीं पढ़ना है, अब आपने इसमें पहला topic पढ़ा, आपने complete किया पीछे की question answer है, वो लगाई, फिर इसके बाद जो पहला topic है, संचीत अवलोकन, ठीक है, इसमें जो पहले topic का portion A है, पहले topic का portion उन्होंने क्या दिया है, दूसरे का B दिया है, तीसरे का C दिया है, तो आप वहाँ देख सकते हो कि कौन से topic का कौन सा part है, तो आपने क्या करना जैसे पहला topic पढ़ा तो आप दूसरा topic नहीं पढ़ना है, इसके बाद आपने first topic में ये वाला part पढ़ना है, first topic complete करने के बाद, इसके बाद आपने दूसरा कोई भी एक topic पकड़ना है, और उसके बाद आपने first इस वाले topic में जाना है, उस वाले portion को आपने क्या करना है, complete क अब इसके लिए आपको एक और तयारी आप कर सकते हो कि आपको लगेगा यार परिक्षावानी काफी बड़ी वोग है तो हम क्या करेंगे जो छोटे-छोटे टॉपिक है वो पहले पढ़ते हैं इसमें क्या हो जागा आपके 22 में से 15 टॉपिक कंप्लिट हो जाएंगे तो आप इतियास के पिछे पहले दिन पढ़ गए तो आपको गया इतियास में तो ज्यादा पेज है तो थोड़ा सा क्या होता है दिमोटिवेट होता है तो आपने छोटे-छोटे टॉपिक तो आपको लगेगा मेरा एक टॉपिक हो गया है आज दिन में मेरे चार टॉपिक हो कल भी मेरे चार टॉपिक हो गोई तो आप क्या कर सकते हो कि जो छोटे टॉपिक है जैसे खनीज संपदा है काफी दो पेज है इसमें परिवहन तंतर उर्जा संसादन आर्थिक व्योस्ता अब आपने खनीज संपदा पड़ा तो इसमें जो फर्स्ट वाला पार्ट है यह हो गया आपका फिनिस इसके बाद आपने परिवहन पड़ा इसको फर्स्ट टॉपिक में ढूंडा इसको भी कम्प्लिट किया तो छोटे छोटे आपके एक दिन में तो छे या दस टॉपिक कम्प्लिट हो जगा है आर्थिक व्योस्ता उर्द्या संसादन उद्योग हो इसके बाद आपने क्या करना है राजनीतिक परसासनिक धांचा जैसे ले लिया तो इसका एक पार्ट कर लिया इस टैप से आपने क्या करना है एक टॉपिक पकड़ना है पूरा पार्ट और फर्ष्ट वाले से उसका पार्ट आपने वहां से रिविजन करना है इसी का आपक परिक्षावाणी complete करने है बस और उसके बाद एक पूरा अध्याय पड़ा और उसको ढोंडा पहले वाले topic में कि कहाँ पे इसका अध्याय गई वाला पाट और वो हो जाएगा आपका complete इसी परकार आपने छोटे-छोटे topic पहले complete करने हैं आपको क्या लगेगा है मेरा या 18 टॉपिक आपके आसानी से पांस दिन में कवर हो जाएंगे तो आपका लोगेगा है यार मैं जल्दी-जल्दी काथी growth कर रहा हूँ आप एक बड़ा topic ले लिया उसे में महीने लगा दिये ठीक है तो फिर तो कब आप GS पढ़ोगे कब computer पढ़ोगे कब current affair पढ़ोगे क previous year के पढ़ोगे और जो पढ़ोगे और पीछे से बोलते भी जाओगे तो ऐसे में तो मुद्दत्य हो जाएंगे ठीक है आपने क्या करना है most important topic आपने जिस टाइप से मैं बता रहा हूँ और इस टाइम देखो सितंबर गया अक्तुबर नौमबर और दिसंबर जनबरी फरवरी छह महिने के अंदर paper होने वाले हैं bumper चुनाव से पहले तो आपको इस लिए तयारी करने पड़ेगी क्योंकि अगर आपका स्लेवस हो रहा है complete और उसके बाद exam होने बंद हो गई चुनाव हो गई तो फिर जो ये exam हो रह इस तरीके से आपने अगर पढ़ाई की अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ सेर जरूर करें